हेलो क्लास 30 स्टूदेंस आज हम आपकी मैक्स की क्लास टाट करने जा रहे हैं जिसका पेज नमबर 11 आज हम कम्लीट करेंगे तो जैसे कि आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर फर्स कुर्शन दिया हुआ है नमबर अप्टू 40, what number comes in between? यहने कि हमें कितने नमबर तक किन यहाँ पर नमबर दिया हैं 1 से लेकर 40 तक what numbers comes in between हो आपको क्या write करना है between number अब between number यहने क्या होता है beach वाला number जिनने आप after number की help से भी easily कर सकते हैं क्योंकि after number आपको बहुत ही अच्छे से आते हैं अगर आपको counting आती है तो यहाँ पर आपको first देख सकते हैं example दिया हुआ 26 and 28 तो 26 after क्या होता है 27 आपने यह write के हुआ तो 26, 27, 28 आप पूरी counting आपकी complete हो गई है as it is आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको second दिया हुआ 13 and 15 यहने आपको क्या करना है आपको answer write करना है तो 13 after क्या होता है तो 13 after 14 as it is आप 10s देखकर भी complete कर सकते हैं यहाँ पर आपको 111 की line की दिया हुई है जिसका 10s आप देख सकते हैं दोनों तरफ 1 लिखा हुआ यहने center में भी क्या आएगा 1, 3 after is 4 तो 13, 14, 15 आप counting की help से चेक कर सकते हैं कि आपका answer correct है या नहीं next आपको दिया हुआ 20 and 22 तो यहाँ पर 20 दोनों का 10s है तो हम यह 2 right कर देते हैं 0 after is 1 to 20, 21, 22 next 23 and 25 तो आप counting बोल लिजिए 21, 22, 23 and 24 इन वे में से आपको जोन सा भी वे easy लगे आप उस वे में इस page number 11 को complete कर between numbers right करेंगे और ताखी में counting की practice भी करेंगे करेंगे पर दोला साफी करेंगे हैं